हाय गाइस, आज हम पढ़ेंगे class 4 NCERT EVS book का chapter 19 Abdul in the garden. So इस चैप्टर में आपको different kinds of trees and उनकी रूट्स, उनकी जड़ों के बारे में बताया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Abdul in the garden. It was a holiday, छुट्टी का दिन था। Abdul was helping his Abbu in the garden. और जो अब्दुल है अपने अब्बू, अपने फादर की मदद कर रहा था। कहाँ पर? गार्डन यानी बगीचे में। Abbu was clearing the dried leaves and grass from the vegetable. और अब्बू क्या कर रहे थे? जो वेजिटेबल बेड्स होते हैं जहाँ पर सब्जियां उगाई जाती हैं, वहां से जो सूखी पत्तियां और घास होती हैं उनको साफ कर रहे थे। Abdul started to pull out the grass from one of the beds. फिर अब्दुल ने क्या किया? अब्दुल ने भी एक वेजिटेबल बेड से घास को निकालना शुरू कर दिया। He found that it was not easy to pull out even the small grass. तो अब्दुल ने क्या पाया कि छोटी सी घास को भी निकालना इतना आसान नहीं था। His hands became red by the effort. और अब्दुल के जो हाथ थे वो कोशिश कर करके लाल हो गए। In trying to pull out grass. और कोशिश क्या कर रहा था? घास को निकालने की। Abdul knocked down a stick that was supporting the pea plant climber. तो जब जो अब्दुल है वो घास को निकाल रहा था तो उस कोशिश में अब्दुल ने क्या, क्या किया, जो क्लाइंबर था यानी जो लकड़ी पी प्लांट मटर के पौधे के सपोर्ट में खड़ी हुई थी उसको भी उसने नीचे गिरा दिया। The delicate stem of the pea plant broke. और उस पी प्लांट की, उस मटर के पौधे की जो एक स्टेम थी, एक टहनी थी, वो टूट गई। अब्बू सेड, अब्बू ने कहा, why are you pulling the grass, तुम घास को खींच क्यों रहे हो? The roots of the grass are strong. जो घास की जड़ें हैं वो बहुत स्ट्रांग हैं, बहुत मजबूत हैं। You will have to dig them out. तुम्हें क्या करना चाहिए? तुम्हें उन्हें खोद कर बाहर निकालना चाहिए। Abdul carefully dug out the plant. फिर अब्दुल ने क्या किया? अब्दुल ने सावधानी से केयरफुली उस प्लांट को, उस घास के पौधे को खोद कर बाहर निकाला। He then saw that the roots of the grass plant were longer and much more spread out than the part of the plant above the ground. Abdul ने जब उस घास को बाहर निकाला तो उसने क्या देखा कि जो उसकी जड़ें थीं, घास के प्लांट की जो जड़ें थीं, वो जितना ऊपर था प्लांट उससे ज़्यादा तो नीचे वो फैला हुआ था। किसके माध्यम से? उनकी जड़ों के माध्यम से। नेक्स्ट क्या है? Abbu remembered that he had to send some radish, मूली होम। अब्बू को याद आया कि उन्हें तो घर पर कुछ मूली या रेडिश भेजनी है। He started to pull the radish out of the soil. फिर उन्होंने जो रेडिश थी, जो मूलियाँ थी, उनको मिट्टी से बाहर निकालना स्टार्ट किया। Abdul wondered whether these were also roots. Abdul ने सोचा कि ये भी तो रूट्स ही है। Only a few radish were pulled when there was suddenly a strong wind and rain. और उन्होंने, अब्बू ने कुछ ही रेडिश को बाहर निकाला था, इतने में क्या हुआ, अचानक से बहुत ज़्यादा तेज़ हवाएं चलने लगी और बारिश होने लगी। Both of them picked up the radish and rain. फिर उन्होंने मूलियों को उठाया और भागे। They had just reached home when a branch of the neem tree in the courtyard broke and fell. वो बस घर पहुंचे ही थे, इतने में क्या हुआ, उनके कोर्टयार्ड में जो नीम का पेड़ लगा हुआ था उसमें से एक डाली टूटी और गिर पड़ी। In fact Abbu was lucky to have missed by only a few inches. और अब्बू तो बहुत लकी थे क्योंकि वो बस कुछ ही इंचेस बच गए। अगर वो थोड़ा इंचेस आगे पीछे होते तो वो ब्रांच जो गिरी थी वो अब्बू के ही ऊपर गिरती। They both sat down to have tea with Ammi. और उसके बाद क्या हुआ, वो दोनों अम्मी के साथ चाय पीने के लिए बैठ गए। अब्बू सैड टू अब्दुल, फिर जो अब्बू थे उन्होंने अब्दुल से कहा, the plants were getting dry. वैसे भी जो प्लांट्स थे, जो पौधे थे वो सूख रहे थे। Now that it has rain, और अब बारिश हो चुकी है। We will not have to water the plants. अब हमें पौधों को पानी देने की कोई ज़रूरत नहीं है। We can now sit and play ludo. और अब हम बैठ सकते हैं और लूडो खेल सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, Unusual roots. Have you swung from a banyan tree? क्या आप कभी किसी बरगद के पेड़ पर झूला झूला है? What did you hold to swing? आप झूला झूलने के लिए क्या पकड़ते हैं? What looks like a hanging branches are actually the roots of the tree. क्या आप जानते हैं कि जो हैंगिंग ब्रांचेस होती हैं, यानी वो टहनियाँ जो लटकी होती हैं, वो असल में जो बरगद का पेड़ होता है, जो बानियन ट्री होता है, उसकी रूट्स, उसकी जड़ें होती हैं। These grow down from the branches until they reach the ground. और क्या होता है कि ये जड़ें कब तक ग्रोथ करती हैं, जब तक ये ग्राउंड, ज़मीन तक नहीं पहुंच जाती। These roots are like pillars that provide strong support to the tree. और ये जो जड़ें होती हैं, ये जो रूट्स होते हैं, ये पिलर्स यानी खंभों की तरह होती हैं जो कि ट्री को, पेड़ को एक सपोर्ट देती हैं। The banyan tree also has roots under the ground. और जो बानियन ट्री होता है, जो बरगद का पेड़ होता है, ऐसा नहीं कि ज़मीन के अंदर उसकी कोई जड़ें नहीं होती, ज़मीन के अंदर भी उसकी जड़ें होती है। Just as other trees है, उसी तरह से जिस तरह से बाकी सारे पेड़ों के पास होती है। सो, यहाँ पर आप, आपकी जो इस चैप्टर की Explanation है वो ख़त्म हो चुकी है। इस चैप्टर की जो एक्सरसाइज है वो हम इसके नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे। एंड अगर आपको वो पार्ट देखना है तो उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, आप वहाँ से देख सकते हैं। एंड अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.